तो इसके पश्चात हमें जो तीसरी अवधारणा प्राप्त हुई वह हुई लुईस की अम्ल क्षार की अवधारणा। लुईस की अम्ल क्षार अवधारणा मुख्य रूप से एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म की अवधारणा पर आधारित है। उन्होंने बताया लुईस के अनुसार ऐसा कोई भी पदार्थ, अणु या स्पीसीज जो कि किसी दूसरे पदार्थ को एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म या लोन पेयर डोनेट कर सकता है और दूसरा वो पदार्थ जो कि किसी दूसरे स्पीसीज से इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर सकता है, तो इस इलेक्ट्रॉन युग्म देने और इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करने के आधार पर लुईस ने पदार्थों को अम्ल और क्षारकों में भिन्नित किया। तो लुईस के अनुसार अम्ल वे पदार्थ होंगे जो कि इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखते हैं। दूसरी ओर लुईस के अनुसार क्षारक वे पदार्थ होंगे जो इलेक्ट्रॉन युग्म त्यागने की प्रवृत्ति या दान करने की प्रवृत्ति रखते हैं। उदाहरण के लिए हम यहाँ पर फिर से एक उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर हमने लिया है अमोनिया NH3 और हम जानते हैं कि अमोनिया के नाइट्रोजन में एक लोन पेयर उपस्थित होता है। जब हम इसकी क्रिया बोरॉन ट्राइफ्लोराइड BF3 से कराते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं BF3 जो कि एक उदासीन अणु के रूप में हमें दिखाई दे रहा है। जब हम इसकी लुईस संरचना बनाते हैं तब हम देखते हैं कि चूंकि बोरॉन इसका परमाणु क्रमांक होता है पाँच और इसके बाह्यतम कोश में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, और जब यह तीन फ्लोरीन परमाणुओं के साथ सहसंयोजक बंध बनाता है तो इसके बाह्यतम कोश में कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या छह हो जाती है, जो कि अष्टक से दो कम है, यानी कि ये एक इलेक्ट्रॉन न्यून यौगिक है और इसे इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अमोनिया जिसके पास एक अष्टक पूर्ण हो जाने के पश्चात एक अतिरिक्त लोन पेयर उपस्थित है, जबकि BF3 जिसके पास एक इलेक्ट्रॉन युग्म की कमी है। अतः यहाँ पर अमोनिया अपने इलेक्ट्रॉन जोड़े BF3 के बोरॉन को दे देता है। तो चूंकि यहाँ पर अमोनिया का नाइट्रोजन अपने नाइट्रोजन के द्वारा इलेक्ट्रॉन युग्म दे रहा है, इलेक्ट्रॉन युग्म त्याग कर रहा है, इसलिए यहाँ पर अमोनिया लुईस क्षारक की भांति व्यवहार करेगा। दूसरी ओर BF3 जो कि इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर रहा है उसे हम लुईस अम्ल कहेंगे, क्योंकि लुईस के अनुसार जो अम्ल होते हैं वो इलेक्ट्रॉन युग्म ग्राही होते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर अमोनिया अणु के द्वारा जिसके नाइट्रोजन पर एक इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित है, उसके द्वारा एक इलेक्ट्रॉन युग्म त्यागा जा रहा है, इसलिए यहाँ पर अमोनिया को हम लुईस क्षार कहेंगे। और दूसरी ओर बी एफ थ्री जिसके बोरॉन परमाणु के द्वारा इलेक्ट्रॉन जोड़े ग्रहण किए जा रहे हैं, इसलिए बी एफ थ्री को हम लुईस अम्ल कहेंगे, क्योंकि लुईस अवधारणा के आधार पर इलेक्ट्रॉन जोड़े त्याग करने वाला पदार्थ या स्पीसीज, अ, लुईस क्षार कहलाता है, जबकि इलेक्ट्रॉन जोड़े ग्रहण करने वाला पदार्थ या स्पीसीज, अ, लुईस अम्ल कहलाता है। इस प्रकार हम देख रहे हैं कि, अ, यहाँ पर चूंकि नाइट, अमोनिया के नाइट्रोजन परमाणु के द्वारा एक इलेक्ट्रॉन जोड़ा दिया गया, जिसे बी एफ थ्री के बोरॉन परमाणु के द्वारा ग्रहण किया गया और दोनों के बीच एक उपसहसंयोजक बंध का निर्माण हो रहा है, क्योंकि हम जानते हैं उपसहसंयोजक बंध उस बंध को कहते हैं जिसमें कि साझे का इलेक्ट्रॉन जोड़ा केवल एक स्पीसीज के द्वारा दिया जाता है, जबकि उस पर हक या उस पर अधिकार दोनों साझा करने वाली दोनों स्पीसीज का होता है। तो यहाँ पर हम, अ, एन एच थ्री और बी एफ थ्री के मध्य एक उपसहसंयोजक बंध का निर्माण हो रहा है और इस तरह से N H three B F three एक यौगिक बन रहा है जिसे हम उपसहसंयोजक यौगिक कहेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर हम, अ, अब देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से, अ, स्पीसीज या पदार्थ होंगे जो कि लुईस अम्लों की तरह व्यवहार करेंगे। जैसे कि हम जान चुके हैं लुईस अम्ल, अ, वह स्पीसीज होगी जो सामने वाले से इलेक्ट्रॉन जोड़े ग्रहण कर सकेगी और, अ, नेचुरली, अ, इलेक्ट्रॉन जोड़े वह ग्रहण करेगा जिसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन है जो लुईस अम्ल की तरह व्यवहार करेंगे। तो उसमें पहला उदाहरण हम ले रहे हैं केंद्रीय परमाणु, अ, का जो अष्टक जिन स्पीसीज में अपूर्ण होता है, अ, या जिसमें जो इलेक्ट्रॉन न्यून यौगिक होते हैं वह लुईस अम्ल की तरह व्यवहार करते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर हम ले सकते हैं एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड, जिसमें कि एल्यूमिनियम का जो अष्टक है वह अपूर्ण होता है। इसी तरह से बोरान ट्राइक्लोराइड, यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि बोरान के बाह्य-, बाह्यतम कोश में सिर्फ छः ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसी तरह से जैसे कि अभी हमने उदाहरण देखा बी एफ थ्री, इसके भी बाह्यतम कोश में, अ, छः ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसका अष्टक अपूर्ण रहता है, यानी कि इसमें केंद्रीय धातु जो परमाणु है, अ, जो केंद्रीय परमाणु है उसका अष्टक अब पूरा नहीं है, इसलिए इन्हें इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है। क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन न्यून यौगिक हैं इसलिए इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की इनकी प्रवृत्ति होती है और इसलिए ये लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेंगे। इसी तरह से हम देखें कि ऐसी स्पीसीज जिनके केंद्रीय परमाणु में डी कक्षक अपूर्ण होते हैं या रिक्त होते हैं, वो भी इलेक्ट्रॉन ग्राही की तरह कार्य कर सकते हैं।
क्योंकि जब हमें सामने वाले स्पीसीज से इलेक्ट्रॉन जोड़े मिल रहे हैं तो उसे रखने के लिए हमारे पास रिक्त स्थान भी होना चाहिए। तो इसी तरह से हम उदाहरण ले सकते हैं, जैसे फास्फोरस ट्राइफ्लोराइड, यहाँ पर फास्फोरस के पास रिक्त डी ऑर्बिटल होते हैं। इसी तरह से सल्फर टेट्राफ्लोराइड का उदाहरण ले सकते हैं। इसी तरह से S N C L two या S N C L four का उदाहरण ले सकते हैं, जिसमें कि जो टिन है उसके पास रिक्त डी ऑर्बिटल होते हैं। तो रिक्त डी ऑर्बिटल वाली स्पीसीज भी लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेगी, क्योंकि यह इलेक्ट्रॉन जोड़े ग्रहण करके इन्हें रख सकती है। या हम कह सकते हैं कि इसके अलावा जो संक्रमण तत्व होते हैं, हम जानते हैं कि जो संक्रमण तत्व होते हैं वो भी उनके पास रिक्त डी ऑर्बिटल होते हैं और इसलिए वो इलेक्ट्रॉन जोड़े ग्रहण कर सकते हैं और इसलिए ये भी जब कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का निर्माण करते हैं तो उस समय ये लुईस अम्ल की भांति ही व्यवहार करते हैं। इसके बाद तीसरा उदाहरण हम ऐसे आयनों का लेंगे, ऐसे आयन जिनमें कि रिक्त कक्षक उपस्थित होते हैं, ऐसे धन आयन जिनमें कि रिक्त कक्षक पाए जाते हैं। स्पष्ट है चूंकि ये इनमें धन आयन है और इसलिए इन्हें इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है, ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके वापस उदासीन हो सकते हैं, तो इनके ये भी लुईस अम्ल की भांति व्यवहार कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर F E two plus हम ले सकते हैं, एम एन टू प्लस ले सकते हैं, निकिल टू प्लस ले सकते हैं या जेड एन टू प्लस ले सकते हैं। ये जो संक्रमण तत्व हैं ये इनके पास जब ये आयन अवस्था में होते हैं तो इनके पास रिक्त डी ऑर्बिटल होते हैं और इसलिए जैसे कि यहाँ पर हम जिंक की विशेष बात करेंगे, जिंक जो तत्व है उसके सामान्य अवस्था में डी ऑर्बिटल पूर्ण होते हैं, लेकिन जब यह टू प्लस आयन बना लेता है उस स्थिति में इसके पास रिक्त ऑर्बिटल हो जाता है और उस स्थिति में यह इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखता है और इस तरह यह लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेगा। इसी तरह से कुछ सरल धनायन उदाहरण के रूप में हम ले सकते हैं, जैसे कि कार्बोकेटायन जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनमें यदि कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज होता है तो इसकी प्रवृत्ति इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की होती है, तो उस समय यह भी लुईस अम्ल की भांति व्यवहार कर सकता है। इसी तरह से एन ओ टू प्लस आयन, क्योंकि यहाँ पर भी पॉजिटिव चार्ज है और इसकी प्रवृत्ति भी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की होगी। इसी तरह से हम जानते हैं एन एच फोर प्लस यानी कि अमोनियम आयन, इसमें भी इलेक्ट्रॉन की कमी है और यह इलेक्ट्रॉन जोड़े ग्रहण कर सकती हैं और इस तरह यह भी लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेंगे। तो इस तरह से हमने देखा कि अलग-अलग प्रकार की स्पीसीज हैं जिनकी प्रवृत्ति इलेक्ट्रॉन जोड़े ग्रहण करने की होती है, वो लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेंगे। इसी तरह से आइए अब कुछ उदाहरण हम देखते हैं ऐसी स्पीसीज की जो लुईस क्षारकों की भांति व्यवहार कर सकती हैं।
उदाहरण के लिए हमने जैसे कि पहले पढ़ा कि ऐसी कोई भी स्पीसीज जिसके पास एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, और वो दूसरे सामने वाले स्पीसीज को वह इलेक्ट्रॉन जोड़े दान कर सकती है, तो वह लुईस क्षार की भांति व्यवहार करेगी। उदाहरण के लिए यहाँ पर हम ले सकते हैं आर एन एच टू, यहाँ पर नाइट्रोजन के पास लोन पेयर होगा। इसी तरह से हम आर ओ एच यानी कि अल्कोहल का उदाहरण ले सकते हैं जिसमें कि ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर होते हैं। इसी तरह से हम ईथर का उदाहरण ले सकते हैं जैसे कि आर ओ आर, यहाँ पर भी ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर होते हैं। इसी तरह से यूनिवर्सल विलायक यानी कि जल जिसके ऑक्सीजन पर भी दो लोन पेयर होते हैं। और इसी तरह से अमोनिया एन एच थ्री जिसके नाइट्रोजन पर एक लोन पेयर उपस्थित होता है और इनकी प्रवृत्ति इलेक्ट्रॉन जोड़े त्यागने की होती है और इसलिए ये लुईस क्षार की भांति व्यवहार करेंगे। इसी तरह से हम ले सकते हैं कुछ ऋण आयन, सिंपल ऋण आयन, क्योंकि हम जानते हैं किसी भी उदासीन परमाणु पे ऋण आयन तब आता है जब उसके पास अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं, तो इनकी प्रवृत्ति भी इलेक्ट्रॉन त्यागने की हो जाती है और इसलिए भी ये भी लुईस क्षार की भांति व्यवहार करेंगे। उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं जैसे C L minus, F minus, I minus, C N minus या फिर हाइड्रोक्सिल आयन ओ एच माइनस। इसी तरह से कुछ स्पीसीज जिनमें कि द्विबंध या त्रिबंध पाए जाते हैं या हम कह सकते हैं जिनमें बहुबंध पाए जाते हैं। अब हम ये जानते हैं कि जिनमें बहुबंध होता है उसमें मान लीजिए दो बंध हैं तो दो बंध में एक ही सिग्मा बंध होता है जो कि मजबूत बंध होता है, लेकिन दूसरा बंध पाई बंध होता है और पाई बंध में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो लूजली फिटेड होते हैं, लूजली बंधे हुए होते हैं और आसानी से ये देने के लिए स्वतंत्र मुक्त हो सकते हैं। इसलिए ऐसे स्पीसीज जिसमें कि द्विबंध या त्रिबंध पाया जाता है वो भी लुईस क्षार की भांति व्यवहार कर सकती है। जैसे कि यहाँ पर हम ले सकते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, यहाँ पर भी कार्बन और ऑक्सीजन के बीच ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है। इसी तरह से हम ले सकते हैं नाइट्रिक ऑक्साइड एनओ। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि जहाँ बहुबंध होता है वहाँ पर आ, मुक्त जो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं वो आसानी से मुक्त किए जा सकते हैं और इसलिए ये भी स्पीसीज लुईस क्षार की भांति व्यवहार कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि लुईस की अम्ल क्षार की जो अवधारणा है वो आरेनियस की अवधारणा तथा ब्रॉन्स्टेड लॉरी की अवधारणा की तुलना में अधिक विस्तृत है और बहुत सारे पदार्थों को अम्ल और क्षार में भिन्नित करने में सक्षम है। तो यहाँ पर हमने देखा जो लुईस अवधारणा की विशेषताएं हैं उसमें हमने देखा कि यहाँ पर सबसे जो महत्वपूर्ण बात थी वो ये कि किसी भी पदार्थ की अम्लीय या क्षारकीय लक्षण को प्रदर्शित करने के लिए यहाँ पर प्रोटॉन की उपस्थिति अनिवार्य नहीं है। प्रोटॉन हो या ना हो इसका फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहाँ पर जो अम्लता या क्षारकता की प्रवृत्ति बताई जाती है वो इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के आधार पर बताई जाती है। दूसरी ओर यहाँ पर हम देखें कि क्योंकि यहाँ पर किसी भी स्पीसीज के अनुसार जो इसकी जो अम्लता या क्षारकता गुण है वो उसकी विलायक की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है। तीसरी बात यहाँ पर हम देखें कि जो निर्जलीय विलायक होते हैं या जो निर्जलीय विलायकों पर भी ये जो लुईस अम्ल क्षार की अवधारणा है वो लागू हो सकती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि लुईस की जो अवधारणा है काफ़ी विस्तृत है और काफ़ी जगह पर हम इसका ही उपयोग करते हैं। काफ़ी विस्तृत होने के बाद, काफ़ी व्यापक होने के बावजूद भी लुईस अवधारणा में कुछ कमियाँ देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर अब देख लेते हैं कि लुईस अवधारणा की कमियाँ क्या हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा है कि जो लुईस अम्ल क्षार अवधारणा है वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करने, इलेक्ट्रॉन जोड़े त्यागने या लेने के प्रवृत्ति पर आधारित है। और यहाँ पर हमने देखा कि देने वाले और लेने वाले के बीच उपसहसंयोजक बंध का निर्माण होता है। स्पष्ट है कि वही पदार्थ या स्पीसीज के को हम लुईस अम्ल या लुईस क्षार के रूप में निरूपित कर सकते हैं जो कि उपसहसंयोजक बंध बनाने की प्रवृत्ति रखते हैं। यानी कि जो उपसहसंयोजक बंध नहीं बनाते हैं उन्हें उनकी प्रकृति या उनकी अम्लीयता या क्षारीयता की जो गुण है उसको हम लुईस अवधारणा के द्वारा स्पष्ट नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात यह कि लुईस अम्ल क्षारक जो अवधारणा है वह वास्तव में अम्ल क्षारक सिद्धांत को स्पष्ट नहीं करती है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो अम्ल और क्षारक होते हैं उनकी तीव्र अभिक्रिया करने की प्रवृत्ति होती है, तीव्रता से ये क्रिया करते हैं। जबकि जो लुईस कंपाउंड बनते हैं उनमें उपसहसंयोजक बंध पाया जाता है और ये उपसहसंयोजक यौगिक जो होते हैं उनकी क्रिया करने की दर या अभिक्रिया मंद गति से होती है। इसके अलावा हम ये भी देखें कि भिन्न-भिन्न प्रकार के जो अम्ल हैं या क्षारक हैं उनकी अम्लता या क्षारकता की आपेक्षिक प्रबलता की तुलना भी हम अम्ल लुईस के अम्ल क्षार सिद्धांत के आधार पर नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि लुईस की अवधारणा काफ़ी विस्तृत होने के बावजूद यहाँ पर इसकी कुछ सीमाएं भी हैं और इसके लेकिन फिर भी यह आर्हेनियस की अवधारणा और ब्रॉन्स्टेड लॉरी की अवधारणा के तुलना में काफ़ी विस्तृत है, उपयोगी है, इसलिए विभिन्न रासायनिक प्रक्रमों में हम लुईस की अवधारणा का ही उपयोग करते हैं। अम्लों तथा क्षारकों की विभिन्न अवधारणाओं को समझने के पश्चात आइए अब हम जानते हैं कि अम्लों एवं क्षारकों का आयनन किस प्रकार से होता है, या हम ये कहें कि इनकी प्रबलता की तुलना हम किस प्रकार से कर सकते हैं।
यहाँ पर हम बता दें कि चूँकि बहुत सी रासायनिक अभिक्रियाएँ तथा सभी जैविक अभिक्रियाएँ जलीय माध्यम में होती हैं, अतः अम्लों या क्षारकों की आयनन की प्रक्रिया या क्षमता को समझने के लिए हम आर्हेनियस की अवधारणा को लेंगे, क्योंकि आर्हेनियस की अवधारणा जलीय माध्यम में प्रोटॉन त्यागने या हाइड्रोक्सिल आयनों के त्यागने पर आधारित है। तो सबसे पहले हम जानते हैं अम्लों की प्रबलता। हम यहाँ पर बता दें कि किसी भी अम्ल की प्रबलता उसके द्वारा प्रोटॉन त्यागने की क्षमता पर आधारित होती है। कोई भी अम्ल का जब हम जल में विलयन बनाते हैं तो उसके द्वारा प्रोटॉन त्यागे जाते हैं। कौन अम्ल कितनी अधिक मात्रा में प्रोटॉन त्यागेगा या विलयन में अधिक मात्रा में H plus ion देगा, उसकी प्रबलता उतनी अधिक होगी। दूसरी भाषा में हम कह सकते हैं कि किसी भी अम्ल की आयनन की मात्रा जितनी अधिक होगी, और हम जानते हैं कि आयनन की मात्रा उसके हम अल्फा के द्वारा प्रदर्शित करते हैं, तो किसी भी अम्ल की आयनन की मात्रा जितनी अधिक होगी वह उतना प्रबल होगा। या तीसरे प्रकार से हम यह भी कह सकते हैं कि किसी अम्ल का वियोजन स्थिरांक, जिसे हम के ए के द्वारा दर्शाते हैं, उसका मान जितना अधिक होगा वह अम्ल उतना प्रबल होगा। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक अम्ल है एच ए, जो कि वियोजित होकर H plus plus A minus ion देता है। यहाँ पर यदि हम साम्य स्थिरांक का मान यहाँ पर निकालें, जिसे हम के ए के द्वारा प्रदर्शित करेंगे, तो यहाँ पर इसके साम्य स्थिरांक निकालने के लिए जो सूत्र होगा वो हो जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर इसके वियोजन स्थिरांक के ए का मान होगा हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता गुणा ए माइनस आयनों की सांद्रता बटे एच ए की सांद्रता। और हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो H plus आयनों की सांद्रता है वह वियोजन स्थिरांक के ए के समानुपाती है। इसका मतलब यह हुआ कि किसी भी प्रबल अम्ल के लिए या अम्ल के के ए का मान, ये वियोजन स्थिरांक का मान जिसके लिए अधिक होगा उसके लिए H plus का मान भी अधिक होगा, और जिसमें H plus का मान अधिक होगा यानी कि उसके प्रोटॉन त्यागने की क्षमता जितनी अधिक होगी उसकी अम्लता उतनी अधिक होगी। यहाँ पर हम कुछ प्रबल अम्लों के उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास उदाहरण है जैसे कि एच सी एल फोर ये है क्लोरिक अम्ल, इसके अलावा एच सी एल है, एच बी आर है, एच आई है, नाइट्रिक एसिड HNO3 या H2SO4 ये सभी प्रबल अम्ल की श्रेणी में आते हैं, क्योंकि जब इन्हें जल में विलय किया जाता है तो ये पूरी तरह से वियोजित हो जाते हैं और बहुत अधिक मात्रा में H plus ion या प्रोटॉन देते हैं। इसी तरह से यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो प्रबल अम्ल होगा वो एक उत्तम प्रोटॉन दाता की तरह कार्य करेगा। इसी प्रकार जो दुर्बल अम्ल होंगे वो बहुत कम मात्रा में वियोजित होंगे और बहुत कम मात्रा में H plus ion उपलब्ध कराएँगे। इसी तरह से यदि हम प्रबल क्षारकों की बात करें तो आरएनएस के अनुसार हमने जाना कि जो प्रबल क्षारक होते हैं वो विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन उपलब्ध कराते हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि जो क्षारक होगी उसकी क्षारकता इस बात पर निर्भर करेगी कि वह कितनी अधिक मात्रा में हाइड्रोक्सिल आयन त्यागते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि किसी भी क्षारक की क्षारकता उसके हाइड्रोक्सिल आयन त्यागने की क्षमता पर निर्भर करेगी। या हम दूसरे शब्दों में यह भी कह सकते हैं कि किसी भी क्षारक की क्षारकता उसकी आयनन की मात्रा अल्फा पर निर्भर करेगी। या हम ये भी कह सकते हैं कि किसी भी क्षारक की क्षारकता उसके वियोजन स्थिरांक यानी कि के बी के मान पर निर्भर करेगी। के बी का मान जितना अधिक होगा किसी भी क्षारक की क्षारकता उतनी अधिक होगी, क्योंकि यहाँ पर के बी का मान हम देखेंगे जब साम्य स्थिरांक गणना करते हैं तो वहाँ पर हम देखेंगे कि के बी का मान हाइड्रोक्सिल आयनों की सांद्रता के समानुपाती होता है। तो यानी कि जिसके के बी का मान अधिक है उसका निश्चित तौर पर ये दर्शाता है वह कि उसमें हाइड्रोक्सिल आयनों की अधिकता है और हाइड्रोक्सिल आयन जिसमें अधिक होंगे वह प्रबल क्षारक होगा। अम्ल और क्षारक को हम इस प्रकार से भी प्रदर्शित कर सकते हैं। ब्रॉन्स्टेड लॉरी की अवधारणा यदि हम यहाँ पर लेकर आते हैं तो हम कह सकते हैं कि जो प्रबल अम्ल होंगे वो उत्तम या उच्च कोटि के प्रोटॉन दाता होंगे, या जो प्रबल क्षारक होंगे वो बहुत अच्छे प्रोटॉन ग्राही या उत्तम प्रोटॉन ग्राही होंगे और इसीलिए हम उन्हें ब्रॉन्स्टेड लॉरी क्षारक कहेंगे। आइए अब हम एक दुर्बल अम्ल के अम्ल क्षार वियोजन साम्य का अध्ययन करते हैं, क्योंकि हमने जाना जो दुर्बल अम्ल होते हैं उनका वियोजन धीमी गति से होता है और धीमी गति से होने की वजह से एक निश्चित समय के पश्चात इनमें साम्यावस्था स्थापित हो जाती है, क्योंकि इस स्थिति में अम्ल के वियोजित आयनों के साथ-साथ यहाँ पर यानी कि विलयन में अवियोजित अणु भी उपस्थित होते हैं और इसलिए यहाँ पर हम जब दुर्बल अम्लों की बात करते हैं तो वहाँ पर हमें अम्ल क्षार वियोजन साम्यावस्था देखने को मिलती है। उदाहरण के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं, मान लीजिए एक अम्ल है एच ए, जिसे हमने जल में विलय किया है जल H2O। और यहाँ पर रिवर्सिबल, क्योंकि यहाँ पर अम्ल एक प्रोटॉन त्यागेंगे जिसे जल के द्वारा ग्रहण किया जाएगा, तो ये H3O plus में परिवर्तित हो जाएगा और चूंकि अम्ल ने एक प्रोटॉन त्यागा है इसलिए वह A minus में परिवर्तित हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चूंकि जल के द्वारा एक प्रोटॉन ग्रहण किया गया है इसलिए यहाँ पर यह एक क्षारक है, जबकि HA अम्ल के द्वारा एक प्रोटॉन त्याग किया गया है इसलिए यह एक अम्ल है। अम्ल के एक प्रोटॉन त्यागने से बनने वाला A minus अम्ल का संयुग्मी क्षारक कहलाएगा। साथ ही साथ जल के द्वारा एक प्रोटॉन ग्रहण करने के पश्चात बना हाइड्रोनियम आयन यानी कि H3O plus ion इसका संयुग्मी अम्ल कहलाएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं इनके बीच अम्ल क्षारक तथा संयुग्मी अम्ल और संयुग्मी क्षारक, इनके बीच हम देख रहे हैं एक प्रोटॉन के स्थानांतरण के द्वारा एक गतिक साम्य यहाँ पर स्थापित हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर हम अभिकारक पक्ष तथा उत्पाद पक्ष दोनों तरफ देखते हैं तो यहाँ पर दोनों स्पीसीज में एक प्रोटॉन का अंतर हमें दिखाई देता है। तो एक प्रोटॉन के यहाँ पर स्थानांतरण से यहाँ पर एक गतिक साम्यावस्था हमें दिखाई देती है। तो यहाँ पर साम्यावस्था तो स्थापित है, लेकिन अब हम यदि यह जानना चाहें कि इस साम्यावस्था की दिशा क्या होगी, तो यहाँ पर हमें अम्ल तथा दूसरे बनने वाले जो संयुग्मी अम्ल हैं उनकी अम्लता की तुलना करनी होगी। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों अम्ल, यहाँ पर एक अम्ल हमारे पास है HA तथा जो बनने वाला संयुग्मी अम्ल है यानी कि हाइड्रोनियम आयन H3O plus. यदि हम इन दोनों की तुलना करें कि इन दोनों में प्रबल अम्ल कौन है, यदि HA प्रबल अम्ल होगा तो चूंकि जो प्रबल अम्ल होगा वह प्रोटॉन त्यागने की उसकी प्रवृत्ति अधिक होगी, तो इस स्थिति में जो HA के द्वारा प्रोटॉन त्यागा जाएगा और अभिक्रिया की दिशा या हम कहें साम्यावस्था की दिशा अग्र दिशा की ओर फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगी। दूसरी ओर यदि H2O तथा H minus की तरफ हम देखें तो यहाँ पर हम देखें चूंकि H2O यहाँ पर क्षारक की भांति व्यवहार कर रहा है तथा H minus संयुग्मी क्षारक है, इन दोनों क्षारक में जो अधिक क्षारकीय प्रवृत्ति के होंगे या जो प्रबल क्षारक होगा उस, वह उसके द्वारा प्रोटॉन ग्रहण किए जाएँगे और इस तरह से जो साम्य की दिशा है वो इस बात पर निर्भर करेगी कि कौन अधिक प्रबल क्षारक है, उसके द्वारा प्रोटॉन ग्रहण किए जाएँगे और साम्यावस्था की दिशा भी उस दिशा में अग्रसर होगी। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि साम्य दुर्बल अम्ल तथा क्षारक की दिशा में अग्रसर होती है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो अम्ल है एच ए प्रबल अम्ल है, तो अभिक्रिया किस ओर अग्रसर हो रही है, दुर्बल अम्ल की तरफ। या हम ये कह सकते हैं कि जो अम्ल प्रबल है तो जो अभिक्रिया है या साम्यावस्था है किस ओर अग्रसर हो रही है, वह प्रबल क्षारक की दिशा में अग्रसर हो रही है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि बनने वाला जो अम्ल होगा या बनने वाला जो क्षार है या जो संयुग्मी अम्ल या संयुग्मी क्षार है, वह बन, जो मुख्य अम्ल और क्षार है उनकी तुलना में प्रबल है या दुर्बल है, यह इस बात को निर्भर दर्शाएगा कि जो साम्यावस्था की दिशा है वह किस दिशा की ओर होगी। इस प्रकार हम देख सकते हैं प्रबल अम्ल होते हैं उनके द्वारा जो क्षारक बनते हैं वो दुर्बल क्षारक होते हैं, क्योंकि जो प्रबल अम्ल होते हैं पूरी तरह से आयनित हो जाते हैं और इसीलिए इनसे बनने वाला जो क्षार होता है वह दुर्बल क्षार होता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं प्रबल अम्लों के संयुग्मी क्षारक हमेशा दुर्बल होते हैं। दूसरी ओर हम ये कह सकते हैं कि दुर्बल अम्लों के संयुग्मी क्षारक हमेशा प्रबल होते हैं। इसे हम उदाहरण के द्वारा भी समझ सकते हैं। यहाँ पर मान लीजिए हमारे पास प्रबल अम्ल है, यहाँ पर एच सी एल ओ फोर जो कि एक प्रबल अम्ल है, जब इसमें से एक प्रोटॉन निकल जाएगा तो चूँकि ये प्रबल अम्ल है तो इससे बनने वाला जो संयुग्मी क्षारक होगा C L O four minus, यह एक दुर्बल क्षारक होगा। इसी तरह से एच सी एल जो कि प्रबल अम्ल है, इससे बनने वाला सी एल माइनस दुर्बल क्षारक होगा। एच I, H B R ये भी प्रबल अम्ल है, इसलिए इनसे बनने वाले बी आर माइनस या एच माइनस दुर्बल क्षारक होंगे। इसी तरह से एच एन ओ थ्री चूंकि प्रबल अम्ल है इसलिए इससे बनने वाला एन ओ थ्री माइनस एक दुर्बल क्षारक होगा। इसी तरह से एच टू एस ओ फोर जो कि एक प्रबल अम्ल है और इससे बनने वाला जो क्षारक होगा वो एस ओ फोर नेगेटिव या S O four two minus या एक दुर्बल क्षारक होगा। तो यहाँ पर हम यदि हमें मुख्य अम्ल की प्रबलता पता हो तो हम ये जान सकते हैं कि जो, जो साम्यावस्था है वह किस दिशा में अग्रसर होगी।
इसी तरह से यहाँ जहाँ पर हम कुछ दुर्बल अम्लों का उदाहरण लेते हैं, जैसे कि नाइट्रस अम्ल है, हाइड्रोजन फ्लोराइड है या फिर एसिटिक अम्ल है। इनके द्वारा प्रोटॉन त्यागने से के पश्चात जो बनने वाला जो संयुग्मी क्षारक होगा वो प्रबल क्षारक होता है। इसलिए कौन दोनों अम्लों की तुलना करते समय हमें यहाँ पर ध्यान देना है कि जो मुख्य अम्ल है वह प्रबल है अथवा दुर्बल है, या फिर जो संयुग्मी अम्ल बनने वाले हैं वह प्रबल हैं अथवा दुर्बल हैं, क्योंकि इनके आधार पर ही जो साम्यावस्था की दिशा हमें ज्ञात होती है, क्योंकि साम्यावस्था की जो दिशा होती है वह प्रबल अम्ल से की ओर से दुर्बल अम्ल की ओर जाती है, क्योंकि प्रबल अम्ल प्रबल क्षार को प्रोटॉन डोनेट करते हैं। यहाँ पर हम एक बात और बता दें कि हमने यहाँ पर कहा कि किसी भी अम्ल की अम्लता उसके द्वारा त्यागे गए प्रोटॉनों की क्षमता, प्रोटॉनों की संख्या पर निर्भर करती है। तो यहाँ पर हम कुछ उदाहरण लेंगे, जैसे कि यहाँ पर एक क्षारकीय अम्ल HCl है, द्विक्षारकीय अम्ल H2SO4 है, या त्रिक्षारकीय अम्ल यहाँ पर फास्फोरिक अम्ल है। तो यहाँ पर हम देखकर हमें कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कि यहाँ पर जिसके पास कम हाइड्रोजन है उसकी आयनन क्षमता कम होगी या वह कम प्रोटॉन त्यागेगा, या जिसके पास अधिक प्रोटॉन दिख रहे हैं वह अधिक प्रोटॉन देगा। यहाँ पर किसी भी अम्ल की अम्लता उसकी क्षारकीयता पर निर्भर नहीं करती है या उसमें उपस्थित विस्थापनीय हाइड्रोजनों की संख्या पर निर्भर नहीं करती है। किसी भी अम्ल की अम्लता उसके आयनन होने या वियोजित होने की संख्या पर निर्भर करती है। यदि HCl है जिस पर उसके पास सिर्फ एक ही प्रोटॉन है, एक अणु के पास, लेकिन उसकी, उसके अणुओं की जो आयनित होने की क्षमता अधिक है, तो वह कम समय में बहुत अधिक मात्रा में H plus ion दे सकता है, प्रोटॉन दे सकता है, और इसलिए उस विलयन की अम्लता अधिक होगी। दूसरी ओर यदि कोई द्विक्षारकीय या त्रिक्षारकीय अम्ल है लेकिन उसके आयनन की क्षमता, आयन वियोजन की मात्रा कम होती है, तो उसके द्वारा त्यागे गए प्रोटॉनों की संख्या कम होगी और इस प्रकार जो अम्ल होगा वह कम अम्लीय होगा या दुर्बल अम्ल होगा। तो यहाँ पर हम देखें कि किसी भी अम्ल की अम्लता उसके आयनन की मात्रा, वियोजन की मात्रा या उसके प्रोटॉन त्यागने की क्षमता पर निर्भर करती है। उस अम्ल में उपस्थित प्रोटॉनों की या विस्थापनीय हाइड्रोजन परमाणुओं की, हाइड्रोजन आयनों की संख्या पर निर्भर नहीं करती है। तो इस तरह से हमने अम्ल, क्षार तथा लवण के विषय में बहुत सारी जानकारी एकत्रित कर ली है।